Hello lazy learners, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस video में हम स्टार्ट करेंगे one word substitution, जो कि यूज़फुल है MHCET, DULLB, BHU, PU, AMU and other law colleges के लिए। तो बिना ज़्यादा वक्त जायज़ जायज़ किए हुए चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा one word substitution है a book containing every kind of information. A book containing every kind of information is known as encyclopedia. A building where dead bodies are kept is known as mortuary. एक ऐसा बिल्डिंग जहाँ पे डेड बॉडीज़ रखे जाते हैं उसे मॉर्चुअरी कहते हैं, जिसे हिंदी में शवगृह या लाश घर भी कहते हैं। A bunch of flower, a bunch of flower को वन वर्ड में बुके बोलते हैं, जिसका हिंदी मीनिंग गुलदस्ता होता है। A carriage for the sick और वुंडेड, एक वैसा वाहन जो मरीजों के लिए उपयोग होता है उसे एम्बुलेंस कहा जाता है। A child born after the death of his father is known as posthumous. Posthumous, a child who born after the death of his father or an award given after the death of a person is known as posthumous, जिसका मतलब होता है मरणोपरांत। वैसा बच्चा जिसका जन्म उसके पिता के मौत के बाद होता है उसे बोलते हैं पोस्टह्यूमस। या फिर कोई कोई ऐसा अवार्ड जो किसी व्यक्ति को दिया जाता है उसके मरने के बाद, उसे भी कहा जाता है posthumous. A child who lost his parents, वैसा बच्चा जिसने अपने माता पिता दोनों को खो दिया उसे ऑर्फन बोलते हैं। A cluster of houses in a village is known as hamlet. Hamlet का मतलब होता है छोटा गांव। A collection of book is known as library. A collection of poems is known as anthology. Anthology का मतलब होता है संकलन, हिंदी मीनिंग इसका होता है संकलन। A decision made with one voice is known as unanimous. Unanimous, unanimous एक मत। कोई भी वैसा डिसीजन जो एक एक आदमी के आवाज़ से बनाया गया हो, जिसमें डिसीजन सिर्फ कोई एक आदमी ले रहा हो, उसे बोलते हैं यूनानिमस, जिसका हिंदी मीनिंग होता है एक मत। अ डेडली डिजीज और injury is known as fatal. Fatal means घातक। कोई भी ऐसा बीमारी या इंजरी जो जानलेवा हो सकता है उसे कहते हैं फैटल। फैटल का हिंदी मीनिंग होता है घातक।
A desire that cannot be represented और a desire that can't be repressed is known as irrepressible. Irrepressible जिसका मतलब होता है जो दब ना सके, उसे कहते हैं irrepressible. A disease inherited from birth, वैसा कोई बीमारी जो जन्म से ही इनहेरिट किया गया हो उसे बोलते हैं कॉन्जेंशियल। कॉन्जेंशियल, कॉन्जेंशियल का मतलब होता है जन्मजात। वैसा कोई बीमारी जो किसी बच्चे में या किसी इंसान में जन्म के समय से ही उसके साथ आया हो उसे बोलते हैं कंजेंशियल। उसके बाद हम देखेंगे अ डिजीज़ ऑफ माइंड और बॉडी, वैसा कोई बीमारी जो माइंड से या बॉडी से रिलेटेड हो उसे कहते हैं malady. A disease that spreads widely, वैसा कोई बीमारी जो बहुत ही वाइडली स्प्रेड हुआ हो उसे बोलते हैं कंटेजियस। कंटेजियस, कंटेजियस मीन्स होता है संक्रामक या संक्रामक। अ ड्रीडफुल ड्रीम, वैसा कोई सपना जो बहुत ही भयानक हो उसे, उसे वन वर्ड में बोलते हैं नाइटमेयर। नाइटमेयर का मतलब होता है कुस्वप्न, कोई खराब सा सपना जब आता है तो उसे बोलते हैं nightmare. A fable or story with moral, a fable or story with moral is known as parable. Parable, parable means दृष्टांत। A fleet of small vessels, a fleet of small vessels is known as flotilla. Flotilla का मतलब होता है छोटी नावों का बेड़ा। A funeral bell, a funeral bell is known as knell. Knell का मतलब होता है समाधि वाली झंकार या झंझनाहट। उसके बाद a general pardon of political offender by the government, a general pardon of political offender by the government is known as amnesty. Amnesty, amnesty means होता है आम माफ़ी। उसके बाद हम देखेंगे a ghostly apparition. A ghostly apparition is known as spectra. Spectra का मतलब होता है विस्तार। A government by one person और one party is known as autocracy. वैसा गवर्नमेंट जो किसी एक पार्टी या किसी एक आदमी के द्वारा संचालित किया जा रहा है उसे बोलते हैं ऑटोक्रेसी। ऑटोक्रेसी का हिंदी मीनिंग होता है एक तंत्र।
A great misfortune or cause of misery is known as calamity. Calamity. Calamity means होता है आपदा। तो इस वीडियो में हमने देखा तेईस one word substitution. उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ नोट किए हैं वर्ड जो कि मे बी आप लोगों को नहीं आता हो, तो आप लोगों की आसानी के लिए मैंने ये यहाँ पे शॉर्टलिस्ट कर दिया है और उसका हिंदी और English दोनों मीनिंग लिख दिया है, ताकि आप लोगों को पूरा का पूरा तेईस one word substitution समझने में आसानी हो। तो चलिए एक एक करके एक बार हल्के से जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था पोस्ट पोस्टह्यूमस। पोस्टह्यूमस मीन्स होता है मरणोपरांत या मरणोत्तर। फिर उसके बाद हमने देखा था मॉर्चुअरी। मॉर्चुअरी मीन्स होता है शवगृह या लाश घर। उसके बाद हैमलेट। हैमलेट मीन्स स्मॉल गाँव, छोटा गाँव। एंथोलॉजी। एंथोलॉजी का मतलब होता है संकलन। उसके बाद यूना यूनानिमस। यूनानिमस मीन्स होता है एक मत। उसके बाद फैटल। फैटल मीन्स घातक। फिर इरिप्रेसिबल, जो दब ना सके या फिर सदा एक सा जो रहता है उसे बोलते हैं इरिप्रेसिबल। उसके बाद हमने देखा था कॉन्जेंशियल। कॉन्जेंशियल मीन्स जन्मजात। मैलेडी। मैलेडी का मतलब होता है रोग। कंटेजियस। कंटेजियस मतलब होता है, कंटेजियस इसको पढ़ते हैं, प्रोनाउंस करते हैं कंटेजियस। कंटेजियस मीन्स होता है संक्रामक या संक्रामक। ड्रेडफुल मीन्स होता है भयानक। नाइटमेयर मीन्स कुस्वप्न, मतलब कोई खराब स्वप्न, खराब सपना आता है तो उसको बोलते हैं नाइटमेयर। फिर होता है पैराबल। पैराबल मीन्स दृष्टांत। फैबल मीन्स कल कल्पित कहानी। फैबल, फैबल मीन्स कल्पित कहानी। फिर हमने देखा था लास्ट में फ्लोटिला। फ्लोटिला छोटी नावों का बेड़ा को फ्लोटिला बोलते हैं, फ्लोटिला। नेल। नेल मीन्स होता है समाधि वाली झंकार या फिर झनझनाहट। फिर उसके बाद हमने देखा था एमनेस्टी। एमनेस्टी मीन्स होता है आम माफ़ी। फिर होता है एप्रीशन। एप्रीशन मीन्स होता है प्रेत या पिशाच। स्पेक्ट्रा। स्पेक्ट्रा मीन्स विस्तार, पहुंच। फिर हमने उसके बाद देखा था ऑटोक्रेसी। ऑटोक्रेसी का मतलब होता है एक तंत्र। मिसफॉर्चून मीन्स होता है दुर्भाग्य और कैलेमिटी मीन्स होता है आपदा। चलिए, thanks for watching the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks again.